इससे पहले हम जो बात कर रहे थे कि इनकी ओवर विंटरिंग साइट्स के ऊपर हमें कैसा नज़ारा देखने को मिलता है। लुक एट this, ये ओवर विंटरिंग जो है वो साइट है। यहाँ पे मोनार्च क्लस्टर्स जो हैं वो आपको ओमेल ट्री के ऊपर, जो कि मैक्सिको का जो साइट है वहाँ पर ये आपको इस ट्री के ऊपर ऐसे लग रहा है जैसे आ, म, मतलब आप इसको देख के अगर आपको कोई इंडिकेट ना करे कि ये Monarch Butterfly है तो ऐसे लगेगा जैसे ये ट्री बीमार हुआ और शायद बहुत सारी फंगस जो है वो लगी हुई है। लेकिन इस तरह के ट्रीज़ और भी बहुत सारे जो हैं वो इस तरह क्लस्टर्स की फॉर्म में एक दूसरे के ऊपर चिपके हुए होते हैं। तो दर हकीकत जब ये एक दूसरे के करीब लिविंग बॉडीज़ आती हैं तो वो हीट को कंजर्व करती हैं, इसलिए जो है ये बटरफ्लाइज एक दूसरे के ऊपर जो है वो चिपकी हुई हैं और ये यहाँ पर रेस्ट करेंगे, ओवर विंटर जो है वो करेंगे। और ये एक दरख्त नहीं है, यहाँ पे इस तरह के कई दरख्त जो है वो मौजूद होंगे। Monarch Butterfly की माइग्रेशन जो है वो हम मार्च अप्रैल इवन हर महीने में देख सकते हैं। यहाँ पर जो है वो फर्स्ट में मार्च में यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो ये ये जो है वो उसके पैटर्न्स वही वाले पिक्चर जो हम इससे पहले कर चुके हैं, इसको मंथ वाइज इन डिटेल के अंदर भी देखा जा सकता है। जो है वो अप्रैल की माइग्रेशन हमारे पास जो है वो ये यहाँ पर है, क्योंकि अप्रैल में जो है वो मौसम ज़रा स्टार्ट हुआ है तो ये अपने ब्रीडिंग सीज़न की तरफ दोबारा जो जो है जा रही हैं, नॉर्थवर्ड जो है वो माइग्रेशन शो कर रही हैं। फिर अप्रैल टू जून जो है, अप्रैल टू जून जो है वो टेम्परेचर बहुत अच्छा है, तो ये अपने ब्रीडिंग ग्राउंड्स की तरफ पहुंची हैं, यहाँ पे ब्रीड करेंगी, बे और भी जो है वो जनरेशन आएंगी और ये पूरे का पूरा हिस्सा जो है वो Monarch Butterfly से भर जाता है। इवन ये जो है वो कनाडा के भी जो है वो बहुत सारे हिस्सों के अंदर जो है वो फैल जाती हैं। फिर उसके बाद जून से अगस्त जो है जिसमें ये ये वाली Monarch Butterflies जो है वो इस ईस्टर्न साइड के ऊपर जो है वो फैल रही हैं। सितंबर टू नवंबर जो है अगेन सब की सब जो है वो ओवर विंटरिंग के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो है अब इन तमाम इलाकों में ठंड शुरू हो गई है, टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है, डे लाइट कम हो रही है और फ्रॉस्टिंग की सिचुएशन आ रही है, तो स्पीशीज सर्वाइवल जो है वो ज़रूरी है। तो इसको टेम्प्रेरी छोड़कर ये जो है वो उन वार्मर साइट्स पर आ रही हैं जहाँ पे ये ब्रीड कर सकती हैं। तो ये जो है वो ईस्टर्न जो है वो आइदर फ्लोरिडा में आकर ओवर विंटर कर रही हैं, कुछ जो है यहाँ पे रुक जाती हैं, तो कुछ जो है ये यहाँ मैक्सिको तक आती हैं। तो जो यहाँ से यहाँ तक आएंगी तो सबसे लार्जेस्ट या लॉन्गेस्ट डिस्टेंस जो है वो कवर करेंगी। जो वेस्टर्न बटरफ्लाइज हैं वो इधर से इकट्ठी होकर ये कैलिफोर्नियन कोस्ट के साथ जो है वो जो है वो ओवर विंटरिंग साइट्स, जैसे ये पिक्चर में दिखाई हुई ओवर विंटरिंग साइट, इस तरह आके दरख्तों के ऊपर क्लस्टर्स जो है वो बना लेंगी। अब मोनार्च डायपॉज, मैं पहले भी बात की, जिस वक्त किसी जो है वो ऑर्गेनिज्म ने जो है वो ट्रैवल करना है तो एक असूल है ज़ादे राह होना बहुत ज़रूरी है। तो वो जो इंसेक्ट्स हैं वो अपने साथ कोई जो है वो बैग तो लेके नहीं जाएंगे, पैक करके नहीं लेके जाएंगे, बल्कि वो क्या करेंगे कि जो है वो थोड़ी देर के लिए डायपॉज जो है वो होता है। अब बाकी जो इंसेक्ट्स होते हैं उसमें डायपॉज के अंदर वो इनएक्टिव हो जाते हैं, लेकिन जो मोनार्च बटरफ्लाइज होती हैं वो एक्टिव हो जाती हैं क्योंकि इन्होंने सदर्न माइग्रेशन जो है वो करनी है। ये उस वक्त कर करते क्या हैं बेसिकली, ये उस वक्त बहुत ज़्यादा फूड जो है वो एक्यूमुलेट करती हैं जिसमें लिपिड्स बहुत ज़्यादा हों, प्रोटीन्स बहुत ज़्यादा हों, कार्बोहाइड्रेट बहुत, तो इनकी बॉडी के अंदर जो फैट डिपॉजिटिंग जो सेल्स होते हैं वो एनलार्ज हो जाते हैं और वो ये फैट्स और ये प्रोटीन्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं इनको जो है वो स्टोर कर लेते हैं ताकि जिस वक्त इन्होंने जो है वो फ्लाई करना है तो ये उसकी एनर्जी को एज अ फ्यूल जो है वो इस्तेमाल कर सकें। प्लस जो है जो फैट्स होते हैं वो जो वाटर है उसको रिज़र्व रखते हैं और जो इंसेक्ट है वो डिहाइड्रेट नहीं होता। तो इसमें जो है मोनार्च बटरफ्लाइज में जो फॉल माइग्रेशन की पॉपुलेशन होती है, जिस वक्त उसने जो है फॉल का मतलब यही है उसने सर्दियों के लिए जो है करना है, तो उसमें जो फैट्स और लिपिड्स का जो लेवल होता है वो 34% ज़्यादा होता है जो कि समर की माइग्रेशन है ओवर विंटरिंग के बाद। क्योंकि ये जो 34% ज़्यादा है ये इसलिए ज़्यादा है कि उन्होंने ओवर विंटर भी करना है, उसमें भी ज़िंदा रहना, ओवर विंटर के बाद जो है वो दोबारा न्यू जो है वो जनरेशन उसको भी जो है वो प्रोड्यूस करना है, एग भी ले करने हैं। तो फिर जो है अगर उनके पास बॉडी के अंदर ये रिजर्व्स होंगे तो मौसम जैसे ही ठीक होगा, टेम्परेचर जैसे ही जो है वो सूटेबल होगा तो ये एग ले जो है वो करेंगी। इसलिए जो है ये ये उनका जो है वो ज़्यादा राह है, ये उनका सफ़र का सामान है जो अपनी बॉडी के अंदर रख के जो है वो लेके चलती हैं। वैसे भी अगर सोचा जाए छोटी सी बटरफ्लाई है और वो अपने साथ एक बैग को पैक कर ले तो फिर वो फ्लाई नहीं कर सकेगी, वो बेचारी जो है वो लंगड़ी लूली सी जो है वो कहीं चल रही होगी। यहाँ जो है वो अब नॉर्थवर्ड माइग्रेशन है। आपको इससे पहले हमने साउथवर्ड माइग्रेशन बताया, उसके साथ साथ उसकी जो है वो जो ज़रूरियात थी कि उन्होंने फ़ैट डिपॉजिट करनी है, ओवर विंटरिंग साइट्स कहाँ पर है, तो अब जो है वो हम नॉर्थवर्ड माइग्रेशन देख रहे हैं। अब उन्होंने वापस जाना है तो वापस जो है वो किस वक्त जाएंगे, जिस वक्त स्प्रिंग सीज़न है। अब स्प्रिंग सीज़न की जो है वो क्या क्लू है, इसमें एक तो जो है टेम्परेचर राइज होगा, जो है डे लेंथ इंक्रीज़ हो जाएगी, तो ये जो है वो चीज़ें इन्फ्लुएंस करेंगी कि आप जो है वो नॉर्थवर्ड माइग्रेशन जो है वो स्टार्ट करें। जो मेटेड फीमेल्स होती हैं ओवर विंटरिंग साइट्स में, वो जो है वो जल्द जो है वो ओवर विंटरिंग साइट को छोड़ के स्प्रिंग की साइट के ऊपर आती हैं ताकि जो है वो एग ले कर सकें। तो इसमें जो है जो मोस्टली जो एक एक जो इंडिविजुअल Monarch Butterfly का लाइफ स्पैन है वो लेस देन जो है वो टू मंथ्स जो है वो होता है। तो ये जो ओवर विंटरिंग की साइड से जो है जो आई है Monarch Butterfly वो यहाँ से यहाँ तक पहुँची है, यहाँ पर आके इसने एग ले किए हैं, इसके बाद जो है वो इसमें से कैटरपिलर निकला है। अब कैटरपिलर जो है वो एक्सक्लूसिवली जो मिल्क वीड प्लांट्स होते हैं उनके ऊपर फीड करता है और किसी पे नहीं, लिहाजा जो है वो उसका सर्वाइवल उनके ऊपर है। वहाँ से उसके बाद जो है वो प्यूपा स्टेज आएगी और प्यूपा के बाद जो है वो अगेन एडल्ट बटरफ्लाई निकलेगी। अब ये जो बटरफ्लाई यहाँ तक पहुँची है ये वो वाली नहीं है जो यहाँ ओवर विंटरिंग के बाद जो थी। यहाँ से जो है नेक्स्ट जो है यहाँ तक जो पहुँचेगी वो वो वाली बटरफ्लाई नहीं होगी जो कि यहाँ से चली थी। इसी तरह अगेन यहाँ से जो है नेक्स्ट जनरेशन की बटरफ्लाई यहाँ तक जाएगी, फिर जो है वो वापस आएगी। तो ये जैसे जैसे आगे जा रहे हैं वैसे वैसे ये जनरेशन्स जो है वो इन जगहों के ऊपर, क्योंकि ये इनके ब्रीडिंग सीजन्स हैं, तो ये हर जगह पे जो है ब्रीड करेंगी, वहाँ उनके होस्ट प्लांट्स हैं और जो है वो डिफरेंट जनरेशन्स जो हैं वो इस पूरी एक रूट को जो है वो कंप्लीट करेंगी स्प्रिंग के अंदर। इस तरह ये जो माइग्रेशन है वो कंप्लीट रूट तो कंप्लीट होगा, लेकिन जो ईस्टर्न साइड है उसमें जो है एक से ज़्यादा जनरेशन जो है वो हिस्सा लेती हैं, लेकिन जो वेस्टर्न साइड है उसमें जो है वो एक ही जनरेशन हिस्सा लेती है क्योंकि वो ट्रैवल जो है वो कम है। अब इम्पॉर्टेंट बात यह है कि Monarch Butterflies ये जो इतना खूबसूरत फिनोमेना जो हमें दिखाती हैं माइग्रेशन का, तो मैं क्या इन्हें कोई जो है थ्रेट नहीं है? क्योंकि हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए कुछ ना कुछ ऐसे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं जो कि उसकी पॉपुलेशन को जो है वो कम करते हैं। तो कुछ नेचर के फैक्टर्स होते हैं और कुछ जो है वो अब चूँकि ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा हो गई है तो वो मैन मेड जो है वो फैक्टर्स आ गए हैं। तकरीबन नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद नाइन्टी परसेंट डिक्लाइन जो है वो देखा गया हुआ है इस Monarch Butterfly की पॉपुलेशन के अंदर। और उसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि वो अपना हैबिटेट जो है वो लॉस कर रही हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ से ये गुजरती हैं यूएसए में या जो है वो मैक्सिको में, वो जगह जो हैं वहाँ पे वो फॉरेस्ट एरियाज़ को क्लियर करके आहिस्ता आहिस्ता उन जगहों को अर्बनाइज़ कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल ओवर 90% जो है वो ग्रासलैंड इकोसिस्टम जहाँ पे ये आती हैं अलॉन्ग द जो है वो eastern monarch central migratory flyover corridor, it has been lost और कन्वर्टेड इनटू इंटेंसिव एग्रीकल्चर और अर्बन डेवलपमेंट। कि हमने उन जगहों पे जहाँ पे आके इन्होंने रेस्ट करना था, रेस्ट कहाँ करना था, इन्होंने उन दरख्तों पर जो है वो आके रेस्ट करना था, तो आपने वो दरख्त वहाँ से काट दिए हैं। जब आपने उनका वो दरख्त ही काट दिए हैं तो अगर आ भी जाएंगी तो वो कहाँ बैठेंगी? अगर नीचे बैठेंगी तो वो तो ज़मीन है, वो वहाँ तो बैठ नहीं सकते, उसने तो उसकी जो है नेचर है कि उसने दरख्त के ऊपर बैठना है, तो वो उसका क्या हो गया, घर लॉस्ट हो गया, उसका हैबिटेट लॉस्ट हो गया है। तो अगर वो आ जाती तो वो खुद लॉस्ट हो जाती है, उसको पता नहीं चलता कि मैं कहाँ पे बैठूँ। इतनी हाइटेड जो दरख्त हैं काट दिए, वो वो जगह आपने एग्रीकल्चर जो है वो लैंड के लिए इस्तेमाल कर ली, वो आपने अर्बन जो है वो अर्बनाइजेशन कर दी है, वहाँ फैक्ट्री बना दी है, वहाँ कोई हाउसिंग कॉलोनीज जो हैं वो बन गई हैं। अब जब मोनार्च बटरफ्लाइज जो हैं चूँकि वो नेचर में प्रेजेंट हैं, तो नेचर हमेशा पॉपुलेशंस को कंट्रोल रखने के लिए कुछ ना कुछ फैक्टर्स जो है वो वहाँ इन्वॉल्व रखती है। उनके कोई जो है वो प्रीडेटर्स नेचर में होते हैं, उसकी पॉपुलेशन को जो है वो एक लेवल तक मेंटेन रखते हैं। या कुछ अब जो है वो इंसानों ने चूँकि इंटरवेंशन जो है वो इस नेचर के अंदर बहुत ज़्यादा स्टार्ट कर दी है, लिहाजा जो वाइल्ड पॉपुलेशंस हैं, वाइल्ड जो एनिमल्स हैं, जो वाइल्ड इंसेक्ट्स हैं, जो हमें नेचर में नज़र आते हैं, वो खूबसूरती हैं, इकोसिस्टम का हिस्सा है, तो वो भी जो है वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं। इम्पॉर्टेंट बात ये हुई कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के डेकेड के बाद से जो है तकरीबन 90% जो मोनार्च बटरफ्लाइज है उनकी पॉपुलेशन में डिक्रीज़ देखा गया। उसकी बेसिक वजह क्या थी कि उनके जो हैबिटेट थे, जो रहने की जगह थी, वो लॉस्ट हो गई। रहने की जगह कौन सी है? रहने की जगह बेस उनकी जो है वो ऊंचे ऊंचे दरख्त है जहाँ पे वो आकर जो है वो इकट्ठी होकर रहती हैं, और वो इकट्ठी होकर रहती हैं तो इसका मतलब ये कि वो अपने आप को वो ऊंची जगह पे रहती हैं ताकि कोई जो प्रीडेटर है वो भी उनको जो है वो ना खा सके। अब जब आपने उसका हैबिटेट ही लॉस कर दिया, आपने उसका घर ही जो है वो ख़त्म कर दिया, तो अगर वो वहाँ आ भी गई तो वो उनको कोई छोटी जगह मिलेंगी, कोई उनको और प्रीडेटर जो है वो उसको ख़त्म कर देगा, या उनको जो है वो मुनासिब घर ना होने की वजह से वो वैसे ही जो है अपनी लाइफ को लॉस कर देंगी। तो ये जो काम हुआ है, एक इंटेंसिव जो है वो एग्रीकल्चर लैंड्स वहाँ पे बन रहे हैं, वहाँ पे अर्बनाइजेशन जो है वो हो रही है उन जगहों पे जहाँ पे ये इनकी ओवर विंटरिंग साइट्स थी, तो वो आके जो है वो ख़त्म हो जाती हैं। अब जितनी मोनार्च बटरफ्लाइज वहाँ पे डेड हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, तो वापस जाने वाली जो है उनकी तादाद कम हो जाएगी, आगे जाने वाली की मज़ीद तादाद जो है वो कम हो जाएगी। तो जब हम एग्रीकल्चर का नाम लेते हैं तो साथ ही हमारे पास कुछ और चीज़ें आ जाती हैं, वो है केमिकल, जिसमें पेस्टिसाइड्स हैं, हर्बिसाइड्स हैं। अब ये जो पेस्टिसाइड हर्बिसाइड्स हैं, ये उनके जो नेटिव प्लांट्स हैं, जो जो नेक्टर प्लांट्स हैं, जिनसे ये जो है वो नेक्टर लेके ज़िंदा रहती हैं, वो जो जिसके ऊपर मोनार्च बटरफ्लाइज फीड करती हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इसमें जो है वो मिल्क वीड प्लांट है जो कि कैटरपिलर्स जो है वो एक्सक्लूसिवली इसके ऊपर फीड करते हैं, वो उसका होस्ट प्लांट। तो इंसेक्टिसाइड्स जो हैं वो डायरेक्टली भी अगर मोनार्च बटरफ्लाई के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो बहुत सारे कॉन्टैक्ट पॉइजन्स हैं वो उन इंसेक्ट्स को जो है वो ख़त्म करने का बायस बनेंगे। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज जो अ, सिर्फ इंसानों को इफ़ेक्ट नहीं कर रही, हम तो क्लाइमेट चेंज का मुकाबला किसी हद तक कर सकते हैं, लेकिन जो क्लाइमेट चेंज है वो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके पास कोई ऐसी स्ट्रेटजीज़ नहीं है, मेजर्स नहीं है कि वो उसका मुकाबला कर सकें। अब उस क्लाइमेट चेंज में क्या हो गया कि जो टाइमिंग ऑफ माइग्रेशन है वो वेरी कर जाएगी। क्यों?
जो होस्ट प्लांट की अवेलेबिलिटी है, उन फूलों का खिलना है, मौसम चेंज हो गए हैं, किस वक्त जो है वो टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा, किसी वक्त एब्रप्ट चेंज आ जाएगी, तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिससे अभी वो बटरफ्लाइज जो हैं वो उसके अकॉर्डिंगली एडजस्ट नहीं कर पाई हैं। लिहाजा उनकी जो पॉपुलेशन है वो रिस्क पर आ गई है। अब उनकी माइग्रेशन, ओवर विंटरिंग साइट्स और जो ये तमाम चीज़ें हैं वो एक दूसरे के साथ कोरिलेट नहीं कर रही हैं। लेकिन अब जो है वो वाइल्ड लाइफ सर्विसेज जो हैं यूएसए के अंदर काम कर रही हैं कि इन इस स्पीशी को जो है वो प्रिजर्व किया जाए, क्योंकि ये एक बड़ा खूबसूरत नेचर का फिनोमेना शो करती है। एक बहुत छोटा सा इंसेक्ट है जो कि जो है वो नेचर ने जो उसके अंदर कंपस और उसकी इंस्टिंक्ट दी हुई है उसको फॉलो करता हुआ जो है वो मुख्तलिफ रास्तों से घूमता हुआ आता है। तो बटरफ्लाई जो है जहाँ पर समर में रहेगी, ब्रीड करेगी, तो क्या सिर्फ खुद ही जो है वो फ़ायदा लेगी, ये एक पॉलिनेटर भी है। तो वहाँ जिन जिन जो है वो प्लांट्स को जो है फीड करेगी, जिनका नेक्टर लेगी, तो उनको जो है उसके अंदर फर्टिलाइजेशन का और जो पॉलिनेशन है उसका फिनोमेना भी होगा। तो जो पॉलिनेशन है, क्रॉस पॉलिनेशन हमेशा जो क्रॉप्स होती हैं उनकी सीड्स के लिए जो है वो बेहतर होती है, क्योंकि उससे स्ट्रॉन्गर सीड्स जो हैं वो बनते हैं। क्रॉस पॉलिनेशन के अंदर हमेशा रिकम्बिनेंट्स बनते हैं। ये नेचुरल फिनोमेना है, इसमें जो है नेचर जो है वो सर्वाइवल फॉर द फिटेस्ट का असूल जो है रखती है, बेहतरीन सीड्स आपको मिलते हैं। तो जो है कोई भी चीज़ जो है वो इकोसिस्टम में जो है वो ज़ाया नहीं जाती है, या उसकी जो है वो प्रेजेंट ना होना या जो है उसका प्रेजेंट होना जो है वो किसी न किसी वजह से उसका कोई ना कोई फ़ायदा वहाँ पर मौजूद है। तो अगर बटरफ्लाइज़ की जो है वो पॉपुलेशन कम हो रही है तो उनको जो एक नेचर ने पॉलिनेटर्स दिए हुए थे वो बेसिकली वो डिक्लाइन हो रहे हैं। तो जब वो डिक्लाइन हो रहे हैं तो बहुत सारी ऐसी वाइल्ड स्पीशीज़ प्लांट्स की जिन्हें और तो कोई फर्टिलाइजेशन की या पॉलिनेशन की सहूलत मौजूद नहीं थी, तो ये बटरफ्लाइज जो थी ये उनके पॉलिनेटर्स थे। तो वो आहिस्ता आहिस्ता वो प्लांट्स जो हैं वो भी अननोटिसली जो है ख़त्म हो जाएंगे। जो लार्जर क्रॉप्स हैं जहाँ इनको जो है वो एज अ पॉलिनेटर इस्तेमाल किया जा सकता है, वो भी जो है इनके पास भी कोई और दूसरा मेजर नहीं होगा कि क्रॉस पॉलिनेशन जो है वो हो सके। तो दोनों चीज़ें जो है वो इंटर डिपेंडेंट हैं, लेकिन क्लाइमेट चेंज ने बहुत सारी चीज़ों को जो है वो रीशफल कर दिया है और अब उसमें उस रीशफलिंग में जो तो एडजस्ट हो जाएगा, चाहे वो एनिमल्स हैं या उससे छोटे एनिमल्स हैं या लार्जर हैं, वो तो सर्वाइव करेंगे। अदरवाइज़ क्लाइमेट चेंज जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन या आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ज़िंदगी के ख़ात्मे की तरफ भी जा सकती है।